इस फोन के कैमरा सैंपल देखे जितनी खुशी होती है ना, कैमरा यूआई को देखकर उतना ही दुख होता है। सो moto edge 50, चलो आज के इस वीडियो में इस फोन का एक डिटेल Camera Review करते हैं। सेल्फी कैमरा से वीडियो क्वालिटी आपको कमाल की देखने को मिलती है। सॉरी, पहले इसके कैमरा स्पेक्स बता देता हूँ। तो पीछे जो मेन कैमरा है वहाँ पर 50 मेगापिक्सल का मेन है, 13 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड है और 10 मेगापिक्सल का टेलीफोटो लेंस है 3x ऑप्टिकल जूम के साथ, और सेल्फी जो है वो 32 मेगापिक्सल का है। और हाँ, मेन कैमरा में आपको OIS का फीचर भी देखने को मिलेगा। सबसे पहले तो इस प्राइस बजट के अंदर अगर आप एक अच्छा Camera Phone देख रहे हो तो इस फोन का कैमरा जब फर्स्ट टाइम आप देखोगे तो आपके मन में पहला थॉट यही आएगा, फोटोज बहुत ही बढ़िया निकल कर आते हैं, डिटेल्स काफ़ी अच्छे हैं।
मजा आया।
By the way one X, two X और थ्री एक्स तीनों मोड के ऊपर आपको अच्छे खासे डिटेल्स देखने को मिलेंगे। स्किन टोन्स को बहुत ही सही रखता है, चाहे ओवरकास्टिंग का सिनेरियो हो या फिर सनलाइट के केस में। क्लोज टू नेचुरल आपको देखने को मिलेंगे। वीवो के फोन्स की तरह ना ब्यूटीफाई करने की कोशिश नहीं करता। हाँ, ऐसा कह सकते हो कि कॉन्ट्रास्ट लेवल आपको फोटोज के अंदर थोड़ा सा अपर साइड देखने को मिलता है और कलर थोड़े सैचुरेटेड होते हैं, या मैं कहूँ कि काफ़ी बूस्टेड देखने को मिलते हैं। नेचुरल कलर जैसा कुछ नहीं है, ग्रीन को बहुत ज़्यादा ग्रीन, रेड को बहुत ज़्यादा रेड और येलो को बहुत ज़्यादा येलो। बट दैट्स ओके, आपको अलग से इनको एडिट नहीं करना पड़ेगा या फिल्टर वगैरह ऐड करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। बाकी एच डी आर कैमरा के अंदर भाई बहुत ही अच्छे से काम करता हुआ नजर आएगा। अब ओवरकास्ट वेदर में जहां पर ज्यादातर फोन एच डी आर को कंट्रोल उतना अच्छे से नहीं कर पाते, ये फोन बहुत ही अच्छे से यहाँ पर हैंडल कर लेता है। शेडोज पार्ट में ब्लैक को थोड़ा सा एक्स्ट्रा ब्लैक करके दिखाता है, बट ऐसी कोई खास दिक्कत नहीं है। शाम के टाइम फोटोज लिए, वहाँ पर भी फोटोज अच्छे आते हैं, अच्छे कलर्स आपको देखने को मिलेंगे, लेकिन डिटेल्स आपको डे लाइट में जितनी मिलती है ना उतनी अच्छी नहीं मिलेगी, थोड़े स्मूथ हो जाते हैं और आर्टिफिशियल लाइटिंग में जो एक्सपोजर है उसको ये उतना अच्छे से कंट्रोल नहीं कर पाता। बाकी मेन कैमरा में ये जो सोनी का एल वाई टी सेंसर दिया है ना, इसकी सबसे अच्छी खासियत ये है कि ये लो लाइट में बहुत ही अच्छा परफॉर्म करता है और ये चीज़ आपको कैमरा के अंदर नोटिस भी होगी। फोटोज ब्राइट होने के साथ साथ अच्छे कलर और अच्छे स्किन टोन्स को कैरी करते हैं। डिटेल्स में बोलूंगा दिन जैसी तो नहीं है, लेकिन हाँ लो लाइट के हिसाब से काफी सही होते हैं। कैमरा को लेकर इतनी अच्छी बातें सुन ली तो थोड़े से नेगेटिव पॉइंट भी सुन लो। फोन का जो कैमरा यूआई है वो बहुत ज्यादा स्लो फील होगा। कैमरा ऐप ओपन होने के साथ ही फोन लैग करना शुरू हो जाता है। शटर स्पीड भी यहाँ पर बहुत ज़्यादा स्लो है, ये तो मैं दिन को चेक करके बता रहा हूँ, लो लाइट में तो पक्का और ज़्यादा स्लो हो जाएगा। और इसके पीछे जो सबसे बड़ा रीज़न मुझे लगता है वो इस फोन की स्लो कैमरा प्रोसेसिंग। फोटोज को प्रोसेस करने में बहुत ही टाइम लेता है और इसी प्रोसेसिंग की वजह से शायद ऐप के ऊपर काफ़ी ज़्यादा लोड आ चुका है और रही सही कसर ऑप्टिमाइजेशन में निकाल दी, उतना अच्छे से ऑप्टिमाइज नहीं किया। हालांकि प्रोसेसिंग के बाद में जो आउटपुट है वो बहुत ही बढ़िया निकाल कर देता है। बात करें अगले सेंसर की जो कि इसका अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस है, वहां पर तो कलर्स की बिल्कुल बैंड बजी हुई है। फोटोज थोड़े से डार्क और इनकंसिस्टेंट कलर्स के साथ में आते हैं। डिटेल्स भी आपको यहाँ पर बहुत ही कम देखने को मिलेंगे, बट मैक्रो शॉट शायद से आपको इस डिवाइस के साथ में काफी पसंद आएंगे। अब कैमरा के अंदर अलग से 10 मेगापिक्सल का टेलीफोटो लेंस भी दिया है। थ्री एक्स ऑप्टिकल जूम भी करता है, जहाँ पर डिटेल्स तो बहुत ही अच्छे देखने को मिलते हैं। वैसे टेन एक्स पर भी आप चाहो तो फोटोज ले सकते हो, पर वहां पर डिटेल्स उतने ज्यादा अच्छे नहीं होते। चलो अब बात करते हैं इसके पोर्ट्रेट शॉट्स की। 35 mm और 55 mm प्रैक्टिकल लाइफ में बहुत ज्यादा यूजफुल है। 24 mm के अंदर डिस्टेंस काफी ज्यादा हो जाता है और 85 mm के अंदर काफी क्लोज, तो वहां आपको डिस्टेंस को थोड़ा सा एडजस्ट करना पड़ेगा। बाकी पोर्ट्रेट शॉट्स देखकर आपको काफी मजा आएगा। डिटेल्स आपको अच्छे खासे देखने को मिलते हैं, स्किन टोन्स अच्छे होते हैं, साथ ही साथ कलर्स में कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन एज डिटेक्शन वहां पर थोड़ा सा दिक्कत है, मतलब मेरे अकॉर्डिंग एज डिटेक्शन थोड़ा और बेटर हो सकता था। स्पेशली ह्यूमन सब्जेक्ट के केस में हेयर के अराउंड जो भी एरिया होता है ना उसको ये मिस कर देता है। जैसे इस फोटो में ईयर को पूरी तरह से ब्लर कर दिया और अदर ऑब्जेक्ट्स के ऊपर तो भाई काफी कुछ मिस कर देता है। तो कहीं ना कहीं पोर्ट्रेट शॉट्स में जो कैमरा ऑप्टिमाइजेशन है उसको तो भाई यहाँ पर फिक्स करने की जरूरत है। इसके अलावा बैकग्राउंड के अंदर ब्लर जो है ना उसकी स्ट्रेंथ बहुत ज्यादा है, उसको आप मैनुअली कंट्रोल नहीं कर सकते। बैकग्राउंड बहुत ज्यादा ब्लर हो जाता है, जिसकी वजह से ऐसा लगता है कि फोटोज थोड़े से आर्टिफिशियल है। सो जितने भी फोटो सैंपल मैं आपको बता रहा हूँ सारे मैंने नीचे गूगल ड्राइव के अंदर सेव कर दिए, आप खुद से जाकर उनको चेकआउट कर सकते हो कि कैमरा परफॉर्मेंस आपको बेसिकली किस तरह की देखने को मिलेगी। एक चीज जो कि आपको इस फोन के साथ में बहुत ही बढ़िया लगेगी कि ये फोन I P sixty eight की रेटिंग लेकर आता है। बारिश के टाइम में मैंने इसको अच्छा खासा यूज करके देखा है, आप भी कर सकते हो लेकिन लिमिट के अंदर, क्योंकि मोटो इस चीज की कोई ऑफिशियल वारंटी नहीं देता। बाकी इसके अलावा डिसेंट टाइप की क्वालिटी में आप स्लो मोशन वीडियोस बना सकते हो, टाइम लैप्स वीडियोस बना सकते हो। अब आते हैं इसके सेल्फी कैमरा के ऊपर, जिससे पर्सनली मैं काफी इंप्रेस हूँ। चाहे डिटेल्स आप देख लो, चाहे कलर्स देख लो या फिर ओवरऑल स्किन टोन्स, हर एक चीज में जो सेल्फी कैमरा है वो एकदम बेस्ट तरीके से काम करता हुआ नजर आएगा। एच डी आर कंट्रोल भी भाई इसका बहुत ही कमाल का है और पोर्ट्रेट शॉट्स के अंदर जो एज डिटेक्शन है वो भी काफी अच्छे से कर रहा है, बैकग्राउंड ब्लर काफी अच्छे से कर रहा है। दिन की तरह सेल्फी कैमरा को रात में भी आप यूज कर सकते हो, फोटोज ब्राइट होने के साथ साथ इनफ डिटेल आपको देखने को मिल जाएंगे। बात करें वीडियोस की तो इस फोन के फ्रंट और रेयर कैमरा से आपको फोर के वीडियो बनाने का ऑप्शन मिल जाएगा। सैंपल दिखाने से पहले एक चीज मैं आपको अभी बताना चाहूंगा कि अगर आप फोर के वीडियोस बनाते हो या फिर आउटडोर में कैमरा यूज करते हो तो आपको ऐसा फील होगा कि ये जो डिवाइस है ना बहुत ही जल्दी हीट करने लगता है और पाँच से सात मिनट के यूजेस के अंदर ही जो टेम्परेचर है वो 45 डिग्री तक चला जाता है। अभी जो हीटिंग वाली चीज है ना, इसका सबसे बड़ा नुकसान ये है कि जो डिवाइस है ना वो अपनी ओवरऑल परफॉर्मेंस को ड्रॉप कर देता है। लाइक कैमरा ऐप आपको उतना अच्छे से रिस्पॉन्स नहीं करेगा, कभी कभार आपको वीडियोस के अंदर जर्कीनेस भी देखने को मिल सकता है। Apart from that four K video की जो क्वालिटी है वो आपको एकदम टॉप नॉच देखने को मिलेगी। वीडियोस स्टेबल होते हैं, डिटेल्स अच्छे खासे देखने को मिलते हैं, कलर थोड़े से बूस्टेड शो होंगे, इसके अलावा कोई दिक्कत नहीं है। सो ओवरऑल अगर मैं कैमरा को लेकर बात करूँ तो मैं कैमरा से पर्सनली काफी ज्यादा इंप्रेस हूँ। पच्चीस से तीस हजार रुपए के बजट के अंदर इस डिवाइस का कैमरा आपको बिल्कुल भी डिसअपॉइंट नहीं करेगा। हालांकि कैमरा के अंदर एक दो इश्यूज हैं, अब वो फिक्स होंगे नहीं होंगे I am not sure, क्योंकि अपडेट्स को लेकर मोटो का ट्रैक रिकॉर्ड ट्रस्ट मी बहुत ज्यादा खराब है। कब होंगे कैसे होंगे इसका कोई आइडिया नहीं है, लेकिन हाँ एक चीज मैं बोल सकता हूँ कि ओवरऑल इस फोन का कैमरा आपको काफी पसंद आएगा। सो moto edge 50 के कैमरा रिव्यू को लेकर इस वीडियो के अंदर बस इतना ही। I hope आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर देना। हम मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।